तो फेल गेम फैबली रेसिडेंट इविल 4 के एपिसोड 14 में आप सभी का सौगत है और इन केस आपने यहाँ तक कोई भी एपिसोड मिस कर दिया है या कलवल एपिसोड मिस कर रहा है तो सबसे पहले आप उन सारे एपिसोड को देख लो ताकि यहाँ तक की जितनी भी कहानी ह आपको बिल्कुल अच्छे से समझ भाए तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि लॉट सैडलर ने अपने काबू में कर लिया एश्टी को और एश्टी उसके साथ चली गई है और सैडलर ने जातिया दे धमकी भी दिये लियान को कि तुम्हारा हिसाब किताब तो अभी म मेजर क्राउजर करेगा यानि कि आज की गेंप्ले में मेजर क्राउजर के साथ बॉस फाइट होने वाली है तो दो तीन एपिसोड पहले जो असी हजार का मैंने लॉंचर खरीदा था उसको फाइनली यूज करने का टाइम आ गया है और इसलिए अब बिना देरी किये आज क इंदजार कर रहा है और लास्ट टाइम वाली फाइट या देना वो क्राउजर के लिए खेल था अब देखते कि ये इस टाइम वाली फाइट कैसी होगी कुछ जादा ही सननाटा है कि अपाइब में आ यह आई लुकी याइब आफ दू बुट्ट यू इसादी में आई आफ याइब वाइब याइब लुड़ के यूड़ को जूड़ को है But if you think I'm gonna let you out of here, alive, you're even more naïve than I thought. You can't save her, you can't save anyone. Give it up, Krauser! Being a lackey for these maniacs won't bring your men back. And what the hell for? Revenge on the government? You think they would want that? Revenge. You think I'm doing all this for revenge? Isn't that what this is all about? See, in that jungle, I had a revelation. The most important thing in this world is pure, unadulterated power. Those Illuminados have given me that. You know, you were always an asshole. But at least you had some kind of code. He's doing everything for Krauser's power. He's doing everything for Krauser's power. Look at you now. Enough reminiscing. Move out and draw fire, soldier. He's doing everything for Krauser's power. How many grenades I'm going to throw up on it? I'm going to run, Roki. No, no. Not like I... Are you alive, man? No, it's alive. What's wrong? Show no mercy! अरे ये क्या किया गायव हो गया अचानक से मारेगा जान बुझकर लियॉन को छेड़ आए कि जल्दी करो वरना क्या पता कि तुम्हारी लड़की का क्या हुआ होगा यानि कि आशली का गया कहा है ये क्राउजर अच्छा मुझे लगता है आगे जाना पड़ेगा ओके ये डोर बंद है ये डोर है ये पता नहीं क्या है तिजोरी ये बंद है तैयार रहना होगा चानक से ये हमला करेगा तो लियौन का ऐसा लगा ना कि मेजर क्राउजर सरकार से अपने आत्मियों का बदला लेने के लिए इन पागलों के लिए काम कर रहा है लेकिन क्राउजर बोलता है कि तुमको क्या लगता है मैं बदला लेने के लिए कर रहा हूं नहीं मुझे लास्ट उप्रेशन के टाइम पर समझ में आगे है कि सबसे ज़्यादा important thing दुनिया में power लगते है KGF इसने भी देख लिया है तो इसको भी power चाहिए जो इन लोगों ने इसको दी है यानि krauser को तो door खुल चुका है लेकिन ये krauser कहा है जलबाजी नहीं करनी है यहाँ पर तो लियॉन को अच्छी खासी ट्रेनिंग दी है मेजर क्रॉजर ने लास्ट उप्रेशन के टाइम पर लियॉन बोल रहा है कि पूरे जगह पर जाल बिचा के रखा है इस krauser ने और अचानक से कहीं से भी आ रहा है हमला करने यार ये अभी तक की नहीं ये सबसे इंट्रेस्टिंग बॉस फाइट है इतना समल के खेलना पढ़ रहा है त्रोजर ऐसा है कि मरने तू वाला है क्योंकि असी हजार का लॉंचा ने लियॉन के पास अरे ये वाला ट्रैप गॉंच निकलने के बाद आज मैंने देखा है इससे फाइट करूँ या इसके जाल समचो क्या है ओ भाई साब सेंट्री गन लगा के रखी इसने ओके अच्छी बात ये कि ये वाली गन डिस्ट्रॉई हो सकती है एक साथ कितने ट्रैप लगा के रखे एक राउजर उधरी से जाते हैं लेकिन थोड़ा होश में क्योंकि कभी भी अचानक से ये हमला कर सकता है तो क्रॉजर छुपकर हमला करना अच्छी से जानता है और लियोन इस बात को भूला नहीं है अरो धत्री की वायोब निकल चल्दी मैं तेड़ा हो के भाग रहा था यहां भागने का जगा ही नहीं था इतने पतली जगा पे लगा के रखा मैं कैसे जाता पहले ट्रैप को तोड़ देना जाही था कोई बात नहीं जादा हेल्थ गई नहीं है क्योंकि आर्मर है मेरे पास लो अब लॉंचर भी छोड़ने लगा क्या बत्तमीज आत्मी है बुल रहे कि अभी भी जिन्दा हो तुमारा लग था इसलिए बच गए ऐसा ही कि लियोन अपना लग पहन के चलता है लग स्कोजी बैग में न जंगा फुल हो गई कुछ क्राफ्ट कर लिया जाए शॉट गन की गोलिया नहीं बना सकते गलट टाइम पर मशीन गन की गोलिया हाँ चलो सही है ऐसे भी लॉंचर अब तो खतम होने ही वाला है सिर्फ एक यूज करना है अभी यूज नहीं करूंगा पहले इसको बनने दो कुछ मॉंस्टर यह बनेगा जहां पर लाइट जल रही है न वहीं पर यह बैठा होगा इसलिए स्नाइपर में स्कोप लगा और अब देखते हैं कि अउपनी ही यह यह करना है जाएट इसलिए भी स्टिए लुझार मुझार मुझा यह लाइटा होगा तर देखते हैं बहुत अच्छा चार गोली सर पर पढ़ती नहीं है भाई साब निगल लेते है निगल लिए क्या बॉक्स रखाव है लेकिन अभी नहीं लूँगा क्योंकि अटैक कर सकता है ये कभी भी दो गोली पढ़ती नहीं भाग जाता है क्या आदमी है ग्रेनेट निकाल के रखता हूँ अगर वहाँ पर छुपा होगा ना इसके सर पर ग्रेनेट मारूँगा बोल रहा है कि तुम मेरे टेस्ट में पास होगे बहुत अच्छे नंबर से और ये ग्रेनेट मेरे मेडल्स थे थैंक्यू अब ऐसा है न कि क्राउजर मुझे लग रहा है कि डर रहा है अपना मॉंस्टर रूप है अगर कोई तु दिखा दे वरना मर जा ये अलग अलग जंगा पर अलग अलग कांड कर रहा मेरे साथ तैयारी रहो अच्छा राएगा अजब भाएगा... अजब आशचा ये तरफोक मजटिया था हाँ हाँ थोड़ा और तब आशा कर लुलियोन वेट करेगा मतलब नंगा होके मरना चाहता है तो अपनी इच्छा हाँ इसकी वो जहता है मतलब पर आफ मारने वाला है भाई हाँ हाँ यह अएकिए जृष्ट्योह अज हमत्गि हाँ यह कि अनक्रत्पास हास् अज हाँ है तो बाइ सब्सक्ट को इसके मंञां equ пап उ सह प्रॉठ यह लिए ाए हूड़ा है है वो है है we दो बाधाने को Leon को कमजोर बोल रहा है बोल रहा है कि जो जरूरी है वो तुम नहीं कर सकते और यही डिफरेंस है तुम्हारे में और मेरे में नए-ने, मुझझे ट्रेनिंग नहीं खتم करवानी भाई, क्या करने वाला है Leon मैं बही बोल रहा है, कहा है? प्रिश 4 में ये पक्का आ रहा है लियॉन बोल रहा है कि इतनी गिनावनी ताखत तेरी असली ताखत है पैसे वापस ले ले यार लियॉन मज़े मतले बहुत मारेगा वो तो भाई सब तडबते वे देखना चांते लिया उनको अच्छा रॉकेट लॉक्चर निकालने का टाइम हो गया है क्या आई थीक कि अब निकाल लेना चाहिए क्योंकि अब नहीं तो कब तो मैंने वादा किया था कि लूइस का बदला लूँगा इसको लॉंचर से मार कर और इसलिए असी हजार खर्चा किया था तो अब यूज किया जाए ये फाइट कम कर रहा है मेराथान जादा करवा रहा है मुझसे इधर से उधर उधर से इधर आप चेला गुरू को पड़ा है तॉप निकाला जाए लॉंचर एक लॉंचर पे कांडो गया साही है लॉइस को मारा था इसने और अब ये ऐसा भी बन गया तो इसको तो मारना पड़े गई और खुद बोल दिया कि जो ज़रूरी है वो कर लो तॉब ओुब तॉब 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 जुब अँ है अँ बढोलना तरोकिर इस अची नहीं बोला मरनेस पहले मेजर क्राउजर बोल गया कि मैंने तुम्हें अच्छा ट्रीन किया है लियॉन और लियॉन ने भी इस चीज को माना कि हाँ आपने अच्छा ट्रीन किया था यह मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि सैडलर अभी भी जिन्दा है प्राउजर दुबारा जिन्दा मत होना इतनी फाइट आई थिंग ये काफी थीस है ये देखा क्राउजर के उपर कैमरा फोकस किया मुझे लग रहे कि ये जिन्दा होगा पता नहीं देखने आगे फिलाल नेक्स चैप्टर कंटीन्यू किया जाए दो ही चैप्टर और बच गया है 15 और 16 गेम खतम होने वाला है अब देखना है कि सैडलर के साथ बॉस फाइट कैसी होती इसके साथ तो अच्छी थी क्राउजर के साथ मज़ा है जो भी क्राफ्ट कर सकते हैं फिलाल क्राफ्ट कर लिया जैसे हेल्थ वالा तो बहुत है मेरे पास लास्ट के लिए बचा के रख रहा हूं लास्ट बॉस फाइट के लिए चलो ठीक है मैगनम की भी दो गोलिया है सब मशीन की गोलिया बन गई बढ़िया सब मशीन को ही जादा अपग्रेट करेंगे आगे और अश्टी अरे भाई ये मत बोलना कि लास्ट में आश्टी मर जाएगी मतलब अगर मर भी जाएगी तो बताना मत अभी तो सैडलर ने कुछ जादा ही लोग बिचा के रखें ताकि लिएन वहां तक पहुँच नहीं पाए मेरे पास गोलियां काफी है न क्योंकि बहुत जादा गोलियां लगने वाली है अभी ऐसा है कि सैडलर से लड़ने से पहले आई थिंक कि 100-200 आदमी तो मारने ही पड़ेंगे इसके पास से रिसूर्स खरीद लिया जाए मर्चंट टेंशन मतले तेरा एक ही कस्टमर है जो कि यहां से अब जाने ही वाला है जल्दी फिर तेरी दुकान का पता नहीं क्या होगा यह तो मतलब हद हो गए यार भाई साब यह चौफर लेकि कोना एड़ा आई या थैंक्यू जो भी थन लेकिन वापस आ रहा है वापस आ रहा है है कोन इसके अंदर यह मेरा काम असान कर दे रहा लेकिन है कोन लियून की हैंडलर ने भेजा यह चौपर तो चौपर के अंदर जो आत्मी उसका नाम है माईक और उसने बोलाए कि सबको मार देगा वो बहुत अच्छा एक दो आत्मी में भी मार देता हूँ ऐसा नहीं है हाँ चौपर आर आर मुझे मत मार भाई क्या कर रहा है इसकी गुलियां मुझे भी लग रही है वाँ है कि अधिक का इस ओ माइक भाई मेरे को मत मार मतलब मैं जान रहो अंधादून गोली चला रहा है लेकिन आराम से यह चौपर नहीं होता तो मतलब एक साल लग जाता है इतने आद्मियों को मारने में माइक ने दर्वाजा फोड़ दिया लेकिन जो समान है माइक लेकर जाना पड़ेगा ऐसे नहीं जा सकता हूँ अब यह आगे पता नहीं कितने आद्मियों आएंगे भाई इसलिए कोई भी समान अभी छोड़ नहीं सकता मनलब एटली स्ट्राइक करूँगा कोई कोई भी समान छोड़ना नहीं पड़े ओके तो मैं भी इसको हैंडल कर सकता हूँ लेकिन फिलाल कोई आत्मी नहीं है जड़ी बुटी ले ली जाए क्योंकि माइक का कोई भरोसा नहीं मुझे भी मार दे रहा है तो माइक आगे का रास्ता खाली करेगा ठीक है मैं इंतजार करूँ तब माइक ने वाट लगा दिये भाई इसकी और आत्मी आ रहे हैं मैं गोली मारू या माइक कैंडल कर लेगा माइक दो चार आत्मी आ रहे हैं बहुत अच्छा मुझे अब कुछ करना है या बस मुझे चॉपर को फॉलो करना है ऐसा लगना चाहिए कि लियोन भी हीरो है अब दो चार गोलिया भी नहीं चलाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा माइक आगे और आत्मी है खाली अरे ये क्या है तो माइक जा रहा है तो ये जो एंटी एरक्राफ्ट गन है इसको पहले मुझे डिस्ट्रॉइ करना होगा तब माइक वापस आएगा माइक ने सुसू प्रेक लिया है ठीक अच्छा ही है रिलाक्स करो मैं देखता हूं इनको मशीन गन या शॉर्ट गन की गोलियां बन जाए ना मजाई आ जाए हाँ सही है शॉर्ट गन की भी गोलियां बनी जाएंगी ओके आज आ बई इस एंटी एरक्राफ्ट गन को कैसे उड़ाया जाएगा भाई साब ये तो पूरी तैयारिक साथ बैठेवे है अरे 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 बतलब अबना हड़ गई यह लियोन की वो जो छज़े पर गन लेके चड़ाओ है ना उसको हैंडल करना होगा मन्हूस बता रहा हूं देरे को मेरा आर्मर पुरा डिस्ट्रॉई हो गया लेकिन वो जो मेन आप भी ना वो मर गया यह अच्छी बात हुई है एक आदमी नजर आ गया रुको स्टाइपर का है इंदजार कर रहा था मेरा सारे आतमी ना आज इतनी शाना लगाने में अचानक से एक्सपर्ट हो गया है नहीं नहीं बहुत अच्छा है और वही आईया सवाद माइक बस मेरा वेट कर रहेगे कब मैं एंटी एरक्राफ्ट गन को उड़ाँ लेकिन पहले पता तो चली को उड़ाना कैसे जब तक दो थीन सुपलेक्स लियॉन नहीं लगा दे लियॉन का खाना नहीं पच्छता है अच्छता है यहीं कुछ जादा गोल यह नहीं खा गया वो एक और आया इतने इतने लोगों को मारा फिर भी शरम नहीं आ रही है एंटी एरक्राफ्ट गन तो मुझे नजर आ रही है लेकिन इसको उड़ाओं कैसे लॉंचर है क्या असपास मतलब मेरे पास लॉंचर चाहिए था उनके पास नहीं पहले न यहां साइट से खड़े होंके लॉंचर वाले को मार नहीं होगा वरनो उपर नहीं जा पाएंगे लॉंचर से पहले न यह जलते तीर वाले को मार नहीं है होना चाहिए हद है चलते उपर देखते हैं क्या इंतजाम है एडा सही टाइम पर क्यों नहीं आती है अभी आज आती बड़ा मदद की जरुवत है आपना बनेगी केजिए अफटू एडा सब्सक्राइम आती है आपना अगा आपना देखते हैं मतलब ऐसा नहीं यह पीछे से आ सकते है क्योंकि गन पीछे नहीं गुमती है माइक से उनको कम मुझे जादा डर लग रहा है वो तो मतलब मॉन्स्टर है मुझे मार देगा माइक माइक का चॉपर जैसी नजर आए मैं रास्ता क्लियर कर दूँगा भाई सब अल्मूस्ट मारी दिया था मुझे माइक थोड़ी सी वार्निंग दे दो होगे ना तो अच्छा लगेगा मतलब लेकिन माइक ने मेरा बहुत काम असान कर दिया है थोड़ी गोलियां मैं खालूँगा प्यार से देखरो ना गेड भी खोल दिया भाई ने और क्या चाहिए फिर तो माइक की गोलियां कितम हो गई है अंदर ना एक या दो आत्मी के पास मशीन गन है डेफिनेटली अब दो आत्मी या एक आत्मी के पास तो है अब अंदर कैसे जाओं ये देखना है जो नीचे मुझे मारने आ रहे हैं उनको बाहरी लाके मार लेता हूँ उसके बाद आगे बढ़ा जाएगा अब ना उस मशीन गन वाले को देखना है तब ही अंदर जा सकते हैं अरे इस कवर के वज़े से ना वो नजरी नहीं आ रहा है अंदर जाना ही पड़ेगा बाहर से नहीं मार सकता हूँ उसको गोलिमार की ये लोग हस रहें क्या अच्छा अब ये हसी को रोने में बदलते हैं तो लियोन दोड़ने के लिता यार रुकना मर दूपर जाने के लिए रास्ता मिल जा है मशीन गंदमले को मार दियाना तो पूरा यहां पर खाली कर दूँगा हाँ तो बहुत हसरे दिवाई लोग कहा है बहुत कम लोग थे और को ये चलाने मिलता ना अच्छा लगता आई होप के और आत्मी आए इस गन के ना आस पास रहना है जैसी कोई आत्मी आया पका आएगा क्योंकि म्यूजिक हो रहा है ना अच्छा दोनों सुईच अउन करना पड़ेगा गेट खोलने के लिए आप या गाए वहाँ वहां अच्छा आप यह अच्छा आप प्रसक्षा आप मैं अपनी कोलियां वेस्ट नहीं करना चाहरा हूँ और कोई आ रहा है तो बता दो अभी आई तिंग अब कोई नहीं आ रहा है उस साइट जाना होगा वो स्विच आउन करने के लिए फिर आत्पी के टाइम में गन में गोलियां खताम हो गई कोई बाप नहीं मागन में अमिर बास इस नमूने को इधर नहीं आने देना है ऐसा है कि हेल्थ लगा ही लेनी चाहिए क्योंकि अब आर्मर नहीं तो हेल्थ जल्रियल दी जा रही है और कोई आने वाला है तो अब ही आ जाओ तूस साइट में जो सुइच है ना उसको भी ओन करना है तब ये गेट खुलेगा और उसके बाद देखने है कि कितने आत्मी और आते है यहाँ पर ऐसे समान भी बहुत है आई होप कि कुछ छूटे नहीं अगर छूट किया तो अब तो लास्टी है लेगिन ना छूटे तो जाना बेटर है बस सैटलर की पास जाने से पहले ना मर्चंट मिल जा है क्योंकि यह आर्मर रिपेर करवाना है और गन भी हो सकता है अभी पैसे भी हो गए है तो अपगेट करवा लिया जाएगा कोई आत्मी नहीं आ रहे है मुझे लगा था कि आत्मी आईए चलो डिएगेट खुल गया है एक राउंड जल्दी से देख ले देख कोई समान छूटा है या नहीं फिर निकला जाए यहां से तो अभी मुझे याद आ रहा है कि इस चौपर की बात ना लियॉन के हैंडलर ने गेम के स्टार्टिंग में करी थी कि एक चौपर आ रहा है तुम लोगों के लिए और वो अब जाकर आया है मुझे अभी याद आ है यह बात अधियुन के लिएधा है तो यहां से निकलने कि अच्छी अधियू आप। सब्सक्राइब अरे लग गह रस्टे वह भाई माइक पर गए ये सैडलर साइडलर ना अब सच में सच में साड होने वाला है रुक जो मनूस मख्या लियोन ने ऐसा बूल दिया है कि अब अगला नमबर ना सैडलर ही गाएगा वही नेक्स्ट वही मरने वाला है बताव माइक नहीं होता तो अभी मतलब कितना मुश्किल होता यहां तक पहुशने में बिचारे माइक को मार दिया माइक मरा या नहीं जिन्दा तो होने के चांसेज नहीं लग रहे हैं चौपरी के अंदर था वो पर अगर जिन्दा हो तो अच्छा लगेगा नीचे आएक्यू हम ओ यह अरे अब लास्ट में यह फोड़ के क्या ही मिलेगा अच्छा यहां पर कुछ है यह तो जरूर लेना है क्या इसके अंदर है ओकी सही है काफी पैसे मिलेंगे है कुछ लिखा हो है इसको पर पकवास पकवास तीनं सेडलर ओ मुझे लग रहें ने कि सैडलर के पूरवज लोग यही पर दफन है काश उनको भी निकाल के मार सकते है Вам लेकिन जाने तो फिलाल सैडलर से काम चला लेते हैं यहां पर जो भी समान मिल रहा है लेते और निकलते हैं यहां से उपर से धुआ में से खून निकल रहा है अच्छा वो आइधिंक के माइकी का खून है क्या यह मुझे इसा लग रहा है मतलब आग और खून दोनों कलर तो ऐसा ही था एडा कहा है मतलब गेम खतम होने बाद आईगी क्या अब बहुत अच्छा टाइम एडा आने का क्यूंकि अब लास्ट बॉस फाइट होने वाली है कॉन्ट्रैक्ट रखा वह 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 ब्लू मेडालियन का कॉन्ट्रैक्टोगा उसको अभी खोजने में टाइम वेस्टे करेंग आगे बढ़ते हैं अब गेम खताम होने वाला है इन बैक्स कंदर था पक्का वह होगा रिजनरेटर रुक जो अभी पता चल जाएगा हाँ यह सोया हुआ है साइट से निकलना होगा अगर यह जिन्दा हुआ ना स्टाइपर की गोलियां यह वेस्ट करवाएगा भी बाहर निकलना है तो निकली जा लग रहा नहीं है लेकिन निकलेगा मतलब साइट से निकल सकते हैं बैग में थोड़ा चेक करकर के जाना होगा कि किसके अंदर रिजनरेडर है किसके अंदर नहीं है यह देखो नोट्स लिखावा है ओके cooling system के अंदर लाके रखा मतलब अंदर रखा होगा वो freezer type का environment होगा तो cooling system जब तक काम करते रहागे ना तब तक तो यह regenerator soy में है बस यह cooling system off नहीं हो जाए वरना पागल होको फिर आई हमला चालू और sniper की गोलियां waste हा मतलब बैग हिलने का आवाज आरहा है क्यों है मतलब ख़जाना मिल या अच्छी बात है लेकिन मर्चंट भी लेगा या ये ख़जाना में घर लेके जाने वाला हूँ इसमें लगा लिया जाए स्टोन अब मर्चंट भी लेगा ना सब कुछ बेज दूँगा जो नॉर्मल स्टोन्स भी है वो सब भी बेज के हटाओ और जो वेपन अपग्रेड हो सकता है अपग्रेड कर लिया जाएगा इसके अंदर तो भरे होंगे बैक्स और कांड होने वाला है तो फेल्ड गेम फैमिली आज का गेम प्ले यहीं पे खतम करेंगे और जो नेक्स गेम प्ले वो पक्का फाइनल गेम प्ले होगा तो एकदम फटफट से लाइक करो और रात तक 5K लाइक्स कम्प्लीट कर दो और कल ही इसका फाइनल एपिसोड आ जाएगा तो चलो ख्याल रखो सेफ रो और चेस रो और टाडा टेक केर बाई बाई